आंध्र प्रदेश के नांदल जिले में एक पति को अपनी पत्नी से मिलना महंगा पड़ गया। जिले के वेंकटपुरम गांव का एक ट्रक ड्राइवर दुर्गया कई दिनों के बाद अपने घर काम से लौटा था तो उसे पता चला कि उसकी पत्नी मायके चली गई है, जिसके बाद उसने अपनी पत्नी से मिलने का ठाना, लेकिन ससुराल जाने के लिए उसके पास कोई भी गाड़ी नहीं थी और ना ही पैसा था। इसके बाद उसने राज्य परिवहन निगम की बस चुराने का विचार किया और इसके लिए उसने पूरा बाकायदा प्लान भी तैयार किया। साजिशों के अनुसार वह अपने क्षेत्र के आत्मकुर बस स्टैंड पहुंचा, जहां उसने एक बस खड़ी देखी और इत्तेफाक की बात तो ये थी कि बस की चाबी उसके अंदर ही थी और बस में कोई ड्राइवर भी नहीं था। इसके बाद दुर्गया ने बस को डिपो से निकाला और उसे अपने ससुराल लेकर निकल पड़ा। जब एपीएसटीआरटीसी ड्राइवर को बस गायब मिली तो उसने विभाग के उच्च अधिकारी को शिकायत की। इसके बाद अधिकारियों ने इसकी सूचना पुलिस को दी, जहां पुलिस तलाश में जुट गई और पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज देखने के बाद फुटेज में दिखा कि दुर्गया ही बस चला रहा है। जिसके बाद पुलिस ने मुचुमरी पुलिस को इस बारे में सूचना दी। आपको ये भी बता दें कि दुर्गया का ससुराल मुचुमरी में ही है। वहीं आपको ये भी जानकारी दे दें कि पुलिस ने इसकी तलाश में जुट गई और फिर पुलिस ने स्थानीय लोगों से भी पूछताछ की। दुर्गया नाम के इस व्यक्ति ने बस को पास के ही एक जगह पर पार्क किया था, जिसके बाद पुलिस ने स्थानीय लोगों के बयान के बाद दुर्गया को ही अपने गिरफ्त में लिया। तो पता चला कि 35 वर्षीय यह व्यक्ति मानसिक रूप से थोड़ा पीड़ित है और उसकी कुछ सालों पहले ही एक महिला से शादी हुई थी। उसने मिलने के लिए बेताब होकर बस को चोरी करने का ठाना। जब वो वहां पहुंचा तो बस में चाबी लगी थी और उसके आसपास भी कोई नहीं था और ड्राइवर को ना पाकर उसने इस घटना को अंजाम दिया, क्योंकि उसके पास कोई दूसरा जरिया भी नहीं था। हालांकि इसके बाद पुलिस ने बस को अपने हिरासत में लिया और फिर बस को सुबह ही बस के मालिक को सौंप दिया गया।